हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो इस पर मैं आर्टिकल डिस्कस करते रहता हूं, जो भी Global Affairs से रिलेटेड आर्टिकल रहता है तो वो मैं आपको बताते रहता हूं। तो ये आर्टिकल अभी आया है, तो चीन में को लेके आर्टिकल आया है। और अमेरिका जो आप देखेंगे तिब्बत को लेके एक एक्ट आया था, जिससे अभी कुछ दिन पहले नैन्सी पेलोसी और जो भी प्रतिनिधिमंडल थे, मतलब कि सांसद वहाँ के, ये आए थे लद्दाख में, आप देखेंगे विजिट किए थे। वैसे हिमाचल प्रदेश वाले इलाके में जो दलाई लामा रहते हैं, तो ये चौदहवें दलाई लामा जो हैं वहाँ के गुरु थे। तो इन इनके अंडर में ही आप देखेंगे तो तिब्बत का शासन था, जो कि चीन वहाँ पे अटैक कर लेता है। और लगभग ये मान के चलिए तो पंद्रह सौ उनसठ में ये वहाँ से छोड़ के भाग आते हैं, इंडिया में आके फिर रहने लगते हैं। और इंडिया में ही इंडिया शरण देती है, तो ये भी एक कारण बताया जाता है कि उन्नीस सौ बासठ का जो युद्ध हुआ था तो इसी के कारण ही हुआ था, क्योंकि इंडिया ने शरण दी थी इनको, मतलब इंडिया रहने के लिए इनको आश्रय देता है, इसलिए ऐसा बताया जाता है कि युद्ध हुआ था। तो अभी ये एक्ट मतलब कि पास हुआ है, एक्ट तो पहले ही पास हो गया था। जो बाइडन जो है यहाँ पे सिग्नेचर कर दिए हैं, तो प्रेसिडेंट जब तक सिग्नेचर नहीं करते हैं किसी भी लॉ पे तो वो मतलब लॉ नहीं बनता है। समझिए कोई भी बिल रहता है, बिल जब तक जब तक ही रहता है, दोनों सदन से पास होता है, राज्यसभा लोकसभा, वहाँ पे भी कांग्रेस में सदन है तो वहाँ से पास होगी उचली और निचली सदन से, फिर जाके जो बाइडन जब वहाँ पे सिग्नेचर करेंगे तभी जाके कोई भी लॉ बन पाता है। तो वही अब जो बाइडन यहाँ पे जो है ये लॉ मतलब सिग्नेचर कर दिए हैं तो लॉ बन गया है। तो इसमें यही सब बातें की गई है। और फिर इंडिया भी देखेंगे तो यहाँ पे कुछ दिन पहले खुल के साथ दिया है। तो इंडिया का अभी फॉरेन पॉलिसी चेंज होते आपको दिखेगी, क्योंकि वन चाइना पॉलिसी के तहत हम भी सभी चीज़ों को चाइना का मानते थे। जैसे कि ताइवान भी है तो उसी का माना जाता था, फिर अभी तिब्बत तो है तो तिब्बत को तो हम बहुत पहले से ही उसका मानते थे, लेकिन यही हमारे फॉरेन पॉलिसी में पहले मानी जाती है कि चूक हो गया था। जैसे तिब्बत पे वो अटैक करता है तभी से हमें विरोध करना चाहिए था। अगर तिब्बत पे अटैक करता है, अगर तिब्बत समझिए ये जो तिब्बत आपको देखने को मिलेगा, अगर तिब्बत चाइना के कंट्रोल में नहीं रहता तो डायरेक्ट हमारा सीन जो समझिए कि कोई भी ऐसा बॉर्डर नहीं रहता कि जो चाइना से लगता है, और चाइना के थ्रेट से हम बच पाते। चाइना काफ़ी देखेंगे तो एग्रेसिव रहता है, परेशान भी करता है, बहुत सारी प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है। एक तो नेपाल है जो यहाँ पे देखेंगे बफर बफर स्टेट का काम करता है, यहाँ पे बफर स्टेट है। बफर स्टेट मतलब दो जो देश होते हैं बड़े देश के बीच में एक छोटा सा देश होता है जो कि उसका बाउंड्री का काम करता है। तो यहाँ पे इसलिए भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। अगर ये पूरी तरह से अगर इंडिपेंडेंट रहता तिब्बत जो है, तिब्बत इंडिपेंडेंट रहता तो एक तो चाइना इतना पावरफुल नहीं रहता, और चाइना पावरफुल भी नहीं रहता, और दूसरा नंबर है कि डायरेक्ट हमारी सीमा उससे लगती नहीं, तो ये हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद हो जाता है, यहाँ पे ये देखने को मिलेगा। लेकिन अब हमारी फॉरेन पॉलिसी में चेंज यहाँ पे आते हुए दिखेगा। अब खुल के हम जो है सपोर्ट कर रहे हैं तिब्बत को।
और तिब्बत के मुद्दे पे, क्योंकि अब एक ही यही सब मुद्दा है जिससे चाइना को बैकफुट पे लाया जा सकता है, क्योंकि चाइना के मैटर में हम बोलेंगे ही नहीं, जो भी मैटर रहेगा हम नहीं बोलेंगे, लेकिन वो किसी भी इंडिया के मैटर में खुल के आता है, चाहे पाकिस्तान का सपोर्ट करना हो, चाहे आप देखेंगे कि हमारे जो बॉर्डर हैं वहाँ पे अतिक्रमण करना हो, तो इन सब में वो खुल के आता है। इसलिए हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि हम भी अब उसके मुद्दे पे ताइवान को सपोर्ट करें, तिब्बत को सपोर्ट करें, यूएस को सपोर्ट करें इस मामले में। तो यूएस तो घेरेगा ही, यूएस इनको घेरते रहता है हमेशा, क्योंकि वो जानता है कि चाइना अगर टूट जाता है, चाहे चाइना को परेशान करना है, तो ये सब जितने भी देश पे अटैक करके इसने कब्जा किया है उससे अलग करना पड़ेगा। उसको अलग करिएगा तो फिर वो कमज़ोर हो जाएगा, कमज़ोर होगा तो आराम से यूएस जो है ये ग्लोबल पावर हमेशा से नंबर वन पे बना रहेगा। ये यूएस की पॉलिसी है यहाँ पे। तो अमेरिकी राष्ट्रपति देखेंगे जो बाइडन यहाँ पे विधेयक पे जो भी बिल था उस पर अभी सिग्नेचर कर दिए हैं और ये बिल पास हो गया है। तो इसमें रिजॉल्व तिब्बत एक्ट है समझिए, इसके तहत ये बोला गया है कि चाइना जो है ये जबरन मतलब कि ज़बरदस्त नहीं, मतलब कोई भी चीज़ें फोर्सफुली नहीं कर सकता है, फोर्सफुली नहीं कर सकता है। जैसे तिब्बत के प्रतिनिधि मंडल है दलाई लामा, इनसे चौदह दौर की मीटिंग इनसे भी हो चुकी है। बात करता है चाइना है कि तुम लोग जो है ये विरोध प्रदर्शन करना छोड़ दो, तुम लोगों को ये वो दिया जाएगा, ये सब चीज़ें देंगे हम, और विरोध करना छोड़ दो और तिब्बत को बिल्कुल चाइना का ही अब समझिए मान के चलो। तो इसके लिए चौदह दौर की बात हो चुकी है, लेकिन दलाई लामा यहाँ पे मानने के लिए तैयार नहीं है, उनके प्रतिनिधि भी मानने के लिए तैयार नहीं है। तो इसी को लेके एक्ट पास किया गया है कि तुम फोर्सफुली नहीं करा सकते हो कुछ भी। तो फोर्सफुली देखेंगे वो पावर का यूज़ तो करता ही है, पावर का यूज करता है। कुछ दिन पहले आप देखेंगे कितने तिब्बती लोग जो इन फ्रीडम स्ट्रगल कर रहे थे उनको मारा गया। तिब्बत के लोग तो देखेंगे कि अपना ध्यान आकर्षण करने के लिए क्या होता था, सामूहिक लोग इकट्ठा होकर अपने आप को जला लेते थे, जला के, ताकि जो वर्ल्ड का है अटेंशन खींचा जा सके। लेकिन कुछ हुआ नहीं, वर्ल्ड कुछ भी नहीं करता है, बस यही सब बात होते रहती है। वीगर मुसलमानों के भी मुद्दे पे आप देखेंगे, वीगर मुसलमानों के साथ डिटेंशन सेंटर, डिटेंशन जो सेंटर होता है उसमें डाला गया है वीगर मुसलमानों को। लेकिन जो मुस्लिम कंट्री है वो भी कुछ नहीं बोलते हैं यहाँ पे, तो दूसरे कंट्री तो और बात है बोलने का। तो ये सब देखेंगे तो ये बिल में यही बात की गई है कि तुम फोर्सफुली उनसे बात नहीं कर सकते और फोर्सफुली तिब्बत के लोगों से कुछ भी यूज नहीं किया जा सकता है। इसको लेकर लॉ पास किया गया है, जिससे चाइना देखेंगे कि बौखला गया है। चाइना हमेशा देखेंगे मतलब कि धमकी तो देते रहता है कि अगर पास किए तो ये कर देंगे वो कर देंगे। जैसे नैन्सी पेलोसी ताइवान में आई थी, ताइवान में आई थी तो वो बोला था कि नैन्सी पेलोसी अगर ताइवान में आती है तो उसके इलाके को शूट कर दिया जाएगा यहाँ पे, मतलब कि जो प्लेन लेके उनको आएगा उस प्लेन को मैं मतलब ऊपर ही शूट कर दूंगा, ये बोला गया था इसके द्वारा, चाइना के द्वारा। लेकिन हुआ कुछ नहीं। नैन्सी पेलोसी आती भी है वहाँ पे, बात भी करती हैं, जो बात रहता है चाइना के खिलाफ भी बोलती हैं। अब चाइना को अपने पब्लिक को दिखाना था कि मतलब हम भी पीछे नहीं हटेंगे, तो दो चार देखेंगे रॉकेट ऊपर से फायर करता है ताइवान के, फायर करता है, लेकिन एक भी ताइवान पे नहीं गिरता है। तो ये दिखाने का वहाँ पे कोशिश किया था, तो ये इसमें की गई है। और कानून जो है ये मैंने बताया एस एक सौ अड़तीस कानून है, तिब्बत में विवाद मतलब कि यहाँ पे फोर्सफुली यूज नहीं कर सकता है। और चौदहवें दलाई लामा है जो मैंने बताया उन्नीस सौ उनहत्तर से मतलब उन्नीस सौ उनसठ से लेके ये भारत में भाग कर आ गए थे। जब वहाँ पे चाइना पूरी तरह से कब्जा कर लेता है तिब्बत पे, तो ये भाग के आ गए थे। और हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में ये रहते हैं, धर्मशाला में रहते हैं। और दो हज़ार दो से दस तक आप देखेंगे कि दलाई लामा के जो प्रतिनिधि मंडल था वो चीन से लगभग नौ दौर की मीटिंग हो चुकी है, लेकिन यहाँ पे कुछ भी होने को नहीं निकल रहा है सॉल्यूशन। तो उसका कहना है कि यहाँ पे पीएम बनो, बन के रहिए लोग, लेकिन जो चीन का ही ये हिस्सा रहेगा, तो ये चीन का हिस्सा रहेगा, लेकिन ये लोग अपने इंडिपेंडेंट की बात करते हैं, ये आपको देखने को पड़ेगा। लेकिन इसका कोई ठोस नतीजा नहीं निकल पाया है अब ये। और चीन जो है इनको अलगाववादी नेता मानता है। अलगाववादी हमारे यहाँ पे भी देखेंगे जम्मू कश्मीर में बहुत सारे अलगाववादी नेता का नाम आप सुनते होंगे, तो ये भी इनको अलगाववादी नेता समझता है। तो ये यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और चीन का विरोध के बाद ही ये पास हो गया है। तो इससे होगा क्या कि अब ये सब दुष्प्रचार जो करता है चाइना कि अमेरिका ये करता है वो करता है, तिब्बत के लोग समझिए कि हमारे साथ मिल के रहना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ें देखेंगे आईटी सेल से प्रमोट कराता है। तो ये सब चीज़ें अब मतलब रोकने का यहाँ पे काम किया जाएगा। पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना जो है इसको रोकने के लिए ये बिल पास किया गया है। लेकिन आप ये भी बात समझ लीजिए, ऐसे बिल से कुछ नहीं होने वाला है। बिल बस अमेरिका पास करते रहता है, लेकिन होगा कुछ नहीं यहाँ पे। बाकी वो और भी जो रहता है मुद्दा भड़काता है, भड़काता है ताकि और मामला बढ़े, मामला बढ़े। तो वो देखेंगे म्यांमार में इतना सैनिक शासन लगा हुआ है, जो डेमोक्रेटिक की लीडर थी उनको जेल में डाला गया है, लेकिन वो वहाँ पे कुछ नहीं कर पा रहा, कहीं भी वो कुछ नहीं कर पाता है, लेकिन भड़काता है मामले को। और तो ये सब आप देखेंगे तो ये पूरा टॉपिक था। लेकिन विरोध के बाद भी कुछ नहीं कर पा रहा है चाइना, चाइना भी कुछ नहीं कर पाएगा, यूएस भी कुछ नहीं कर पाएगा। तो ये कागजी जो देखेंगे मुद्दा चलते रहता है, इधर से बयान दो उधर से बयान दो, तो यही सब चीज़ें वो हैं। तो ये पूरा टॉपिक था जो मैंने आपको बताया। ओके गाइस, थैंक यू, और अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक।